हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपको एक नाश्ते की रेसिपी बताना चाह रही हूँ। बहुत ही आसान नाश्ता है, दो प्रकार से बनाएंगे। बैटर हम एक ही बनाएंगे, बट एक ही बैटर से हम दो तरह से उससे नाश्ता बनाएंगे और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी बनता है ये नाश्ता। ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने बनाया तो कैसा बना। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। नाश्ता बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक कप चावल का आटा। इसे आप चाहो तो छान भी सकते हो, बट ये अच्छा है, साफ़ सुथरा है। मैंने एक कप ले लिया है और एक कप से थोड़ा सा कम ले रही हूँ मैं सूजी। तो सूजी को बारीक लेने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास जैसी हो वैसे ही आप ले ले सकते हो। एक इंच अदरक के टुकड़े को किस लिया है और ये तीन से चार हरी मिर्च हैं जिन्हें बारीक कट कर लिया है। और ये ले रही हूँ मैं एक गाजर जिसे मैंने चॉप कर लिया था चॉपर में। और ये एक शिमला मिर्च है जिसे मैंने चॉपर में ही चॉप किया है। और ये थोड़ी सी ले ली है धनिया पत्ती, हरी धनिया पत्ती है जिसे बारीक कट कर लिया है। और अब डाल देंगे नमक। तो नमक एक छोटा चम्मच डाला है, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ जीरा। इसके बाद इसमें डालेंगे ये आधा कप दही है। आप चाहो तो दही की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब क्या करेंगे कि इन सारी चीज़ों को ना अच्छे से स्पून की हेल्प से ही हम मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। और अब इसे, इसका एक घोल हमको प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी लेते जाएंगे और इसका एक गाढ़ा सा घोल प्रिपेयर कर लेंगे। घोल कैसा बनाना है, जैसे हम केक बनाते हैं ना, केक का बैटर जैसा होता है, बिल्कुल वैसा ही बैटर इसका भी बनाना है हमें। तो एकदम से ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा पतला ना हो जाए। तो थोड़ा-थोड़ा पानी करके ही हमें बिल्कुल ऐसा घोल चाहिए। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक चुटकी खाने वाला सोडा और आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ मैं इसमें इनो। थोड़ा सा पानी डाल देंगे इस, इसे डाइल्यूट करने के लिए और फिर इनो को अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे पूरे बैटर में। मिक्स ध्यान से करिएगा ताकि इनो पूरे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब इसे रख देंगे साइड में। अब मैं ले रही हूँ एक कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ एक, एक गिलास लगभग पानी डालना है इसमें। इसमें हमें इसे स्टीम करना है, इसलिए हम इसमें बना रहे हैं। मेरे पास स्टीमर नहीं है, मैंने आपको बताया था, इसलिए मैं इसे कढ़ाई में ही बना रही हूँ। और इसके ऊपर मैं ये रख रही हूँ, ये जाली वाली प्लेट है एक मेरे पास, इसे इसमें रख दे रही हूँ ताकि ये इसमें मैं स्टीम कर सकूँ। अब इसे ढक्कन से ढाँक देंगे ताकि पानी बॉयल हो जाए। तो जब तक पानी बॉयल हो रहा है, यहाँ पर मैंने लिया है एक टिफ़िन बॉक्स, इसे ग्रीस कर ले रहे हैं ऑयल से।
अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसमें डाल देना है हमें जो बैटर हमने बना कर रखा था, तो वो आधा बैटर हम इसमें फिल कर देंगे। आधा ही फिल कीजिएगा क्योंकि जब हम इसे स्टीम करेंगे ना तो ये फूलेगा। इसको फूलने के लिए भी थोड़ा सा जगह चाहिए होती है, तो आधा ही बॉक्स फिल कीजिएगा जो भी आप जिसमें भी बनाओगे। तो इसे हल्का सा डैप डैप कर देंगे इस तरीके से ताकि इसकी एयर निकल जाए। और ये देखिए, ये थोड़ा सा बैटर बचा हुआ है, इसे हम दूसरे तरीके से बनाएंगे तो इसे रख देते हैं साइड में। और यहाँ पर जो हमने कढ़ाई में पानी डाल कर रखा था वो भी बॉयल आ गया है उसमें, और देखिए स्टीम निकलने लगी है। अब हम इसे रख देंगे और ढक देंगे किसी ढक्कन से। अच्छे ढक्कन से ढाकिएगा जिससे स्टीम इसकी बाहर ना निकले। 25 से 30 मिनट में ये पक्का रेडी होगा। तब तक हम दूसरे पैन में जो हम बनाने वाले हैं तो उसे ग्रीस कर लिया है। और ये जो बचा हुआ बैटर था ना, इसे हम डाल देंगे इस पैन में। सारा बैटर डाल देना है। अब डाल के अच्छी तरीके से फैला लेना है इसे। और ये ना बहुत झटपट से बन जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें। मात्र पाँच से दस मिनट में ये बनकर रेडी हो जाता है। तो ये देखिए पूरा बैटर मैंने अच्छे से फैला दिया है और इसे अब ढक कर रख देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए और फिर देखेंगे, इसे चेक करेंगे। पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, चलिए खोलकर देख लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और कितने अच्छे से ये पक गया है और देखिए स्टिक भी बिल्कुल साफ निकली है। अब इसे हम ढककर साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। इसके बाद इसे निकालेंगे और ये स्टीमर वाला जो है उसे भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये भी बहुत बढ़िया तरीके से ऊपर से तो पक चुका है और इसे स्टिक डालकर देख लेते हैं। तो स्टिक भी बिल्कुल साफ़ निकली है, इसका मतलब है कि ये अंदर तक पूरी अच्छी तरीके से पक चुका है। अब इसे निकाल कर रख देते हैं। और ये देखिए हमारे दोनों ही नाश्ते बनकर रेडी हो गए हैं, दोनों ही झटपट से बन गए हैं। हाँ, स्टीमर वाले में थोड़ा सा टाइम लगता है बट इस ये झटपट से बन जाता है। अब क्या करेंगे, एक प्लेट में इसे पलट लेंगे। और ये देखिए आप किसी नाइफ़ से या किसी पिज़्ज़ा कटर से इसके पीसेस कट कर लेते हैं। और ये देखिए मैंने पीसेस कट कर लिए हैं पिज़्ज़ा की तरह, बहुत आसानी से कट हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर ये रेडी हुए हैं। देखिए इसे फ्राई करने की भी अब ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें हमने ऑलरेडी ऑयल में इसे डाला था। तो बहुत टेस्टी बनता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। इसे आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो, ज़रूर ज़रूर बनाइएगा। और ऊपर से बहुत क्रिस्पी भी बनता है। और ये देखिए हमारा जो दूसरा वाला नाश्ता था वो भी एकदम ठंडा हो गया है और साइड्स भी इसने छोड़ दी हैं, बट हम एक नाइफ़ की हेल्प से ना इसके साइड्स थोड़े से कट कर लेंगे।
तो ये देखिए सारे साइड्स भी कट कर लिए। अब एक प्लेट में इसे पलटा लेंगे, बहुत आसानी से निकल जाता है। हल्का सा डैप डैप कीजिए और बस इस टिफ़िन को हटा दीजिए। देखिए कितनी आसानी से निकल गया, बिल्कुल भी नहीं चिपका है डिब्बे में। और इसे ना एक ध्यान रखिएगा, इसमें एक चीज़ जो है बिल्कुल जब ठंडा हो जाए ना तभी इसे निकालिए, नहीं तो ये ना झट से टूट जाता है। एक गलती मैंने की है, ये निकालने में तो ठीक था, लेकिन इसे जब मैंने कट किया ना तो कट करने में मैंने गलती की है, अंदर से थोड़ा सा गर्म था। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए ना तो इसके पीसेस तभी कट करिएगा, नहीं तो ना आपको जो एकदम फाइन वाले जो पीसेस होते हैं ना वो नहीं मिलेंगे, जैसे कि मेरे हैं। आ, मैंने इसे थोड़ा सा जल्दी से काट दिया, इसे बिल्कुल से ठंडा नहीं होने दिया। अगर मैं इसे थोड़ा और ठंडा हो जाने देती तो ये पीसेस थोड़े से ज़्यादा अच्छे निकलते। अब हम क्या करेंगे, एक ले लेंगे पैन और इसमें थोड़ा सा ज़्यादा तेल ले लेंगे। तो ऑयल आप चाहे सरसों का ले लीजिए, चाहे रिफाइंड ऑयल, कोई से भी ऑयल ले लीजिए। थोड़ा सा इतना ऑयल लेंगे कि ये हल्के से डिप हो जाए इसमें। तो ये देखिए ऑयल मैंने डाल दिया है, अब इसे गर्म होने देते हैं। तब तक इसमें डाल दे रही हूँ एक छोटा चम्मच राई दाना, एक चम्मच डाला है जीरा, एक छोटा चम्मच डाल दिया है वाइट वाला तिल। अब इसे थोड़ा सा चटकने देते हैं। जैसे ही ये थोड़ा सा चटकने लगेगा ना तो इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। तो दो से तीन हरी मिर्च आ, मैंने कट कर ली है और ये इसमें डाल देते हैं और अब इसे फ्राई होने देंगे थोड़ा दो मिनट के लिए। जैसे ही इसमें थोड़ा सा कलर आ जाएगा और ये थोड़ी सी फ्राई हो जाएँगे तो हम क्या करेंगे, इसमें जो हमने पीसेस कट करके रखे थे वो डाल देंगे और एक बार में जितने भी पीसेस इसमें आसानी से बन जाएं उतने डाल दीजिए और बस इसे अलटते पलटते हुए दोनों साइड अच्छे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इन्हें सेक लेना है, तल लेना है और बस फिर इन्हें निकाल लेंगे प्लेट में। तो ये मैंने सारे तल लिए हैं, अब निकाल लेते हैं प्लेट में। और ये मैंने देखिए प्लेट में निकाल लिए हैं, कितने बढ़िया बने हैं। और इसमें हमने जो ऊपर से वाइट तिल डाला है ना, वो तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये जो सरसों के दाने और तिल का स्वाद इसको और भी ज़्यादा बढ़ा देता है, इतना अच्छा टेस्टी बनता है। और ये अंदर से उतना ही सॉफ्ट है, देखिए कितना सॉफ्ट। ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने बनाया तो आपका कैसा बना और आपको कैसा लगा। और अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.